महादेव, आप सभी का हमारे चैनल shiv katha upay पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ मित्रों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं चौदह जनवरी, चौदह जनवरी को संक्रांति है। मकर संक्रांति के इस पर्व पर सुबह सबसे पहले उठकर आपको यह पांच कार्य अवश्य ही करने हैं, जिससे कि आपके ग्रह दोष भी समाप्त होंगे। मकर संक्रांति इस बार चौदह और पंद्रह दो दिन मनाई जाएगी। यह सूर्य उत्तरायण होने का महापर्व है। इस दिन से वातावरण में सकारात्मक ऊर्जा बढ़ जाती है और चारों तरफ का माहौल बहुत ही शुद्ध हो जाता है। शास्त्रों के अनुसार मकर संक्रांति के दिन स्नान करने के बाद दान पुण्य करके दिन का आरंभ किया जाता है, जिससे आपकी ग्रह दशा सुधर जाती है। आइए चलिए जानते हैं कौन से वह पांच काम हैं जो आपको इस दिन अवश्य ही करने चाहिए। मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर ग्रह दोष को दूर करने के लिए किए जाने वाले उपाय बहुत ही असरदार माने जाते हैं। इस दिन स्नान के बाद खिचड़ी और तिल से बनी चीज़ों का दान करने का विशेष महत्व होता है। मकर संक्रांति के दिन सुबह के वक्त पांच शुभ कार्य करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होती है और आपकी ग्रह दशा में सुधार होता है। आइए जानते हैं। सबसे पहले मुख्य द्वार पर आप इस उपाय को अवश्य करें। मकर संक्रांति के दिन सुबह सबसे पहले मुख्य द्वार की ठीक से सफाई करनी चाहिए और उसके बाद मुख्य द्वार के दोनों ओर हल्दी के जल का छिड़काव करना चाहिए और सूर्य देवता को नमन करना चाहिए। ऐसा करने से आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है और घर से बुरी नज़र दूर होती है। स्नान के वक्त करें यह उपाय। मकर संक्रांति के दिन गंगा नदी में स्नान करने का विशेष महत्व होता है। अगर आप स्नान करने गंगा नदी नहीं जा पा रहे हैं तो घर में ही स्नान के जल में गंगा जल और काले तिल मिलाकर स्नान करने से गंगा स्नान के बराबर पुण्य की प्राप्ति होती है। इस दिन गंगा जल से स्नान करने के बाद घर के मंदिर में देवी देवताओं को नवीन वस्त्र आप अवश्य ही पहनाएं। ऐसा करने से घर में सभी देवताओं की कृपा बनी रहती है और पूरे साल घर में बरकत होती है। नवग्रह का उपाय। मकर संक्रांति के दिन नवग्रहों के नाम से नमक, रुई अथवा गर्म वस्त्र, तेल, चावल, तिल, गुड़, आलू कुछ ऐसी कुछ पैसे दान के लिए निकाल कर रख लें और कुल देवी देवता की पूजा के बाद इन्हें जरूरतमंदों को अथवा किसी पंडित पुरोहित को दान अवश्य ही करें। ऐसा करने से अनंत फल की प्राप्ति होती है और आपके धन में कई गुना वृद्धि होती है। जरूरतमंद की मदद करने पर भगवान भी आपके भंडार सदैव भर देते हैं। आदित्य हृदय स्त्रोत का आप पाठ अवश्य ही करें।
मकर संक्रांति के दिन आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना चाहिए। मकर संक्रांति पर स्नान और दान करने के बाद आपको कहीं शांत एकांत स्थान पर बैठकर आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना चाहिए। मकर संक्रांति की उपासना का पर्व है और इस दिन सूर्य के उत्तरायण होने की खुशियां मनाई जाती है, इसलिए इस दिन आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना बहुत ही शुभ माना जाता है। आपकी कुंडली में सूर्य के शुभ प्रभाव भी पड़ते हैं। खिचड़ी का भोग। मकर संक्रांति को खिचड़ी पर्व के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन उड़द की दाल और कच्चे चावल से खिचड़ी बनाकर देवी देवताओं को भोग लगाया एवं स्वयं भी खिचड़ी और तिल से बनी चीज़ों का सेवन करना चाहिए। मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी का दान करने का भी विशेष महत्व माना जाता है। ऐसा करने से शनि के अशुभ प्रभाव कुंडली से दूर हो जाते हैं। यदि आपको आज का यह वीडियो पसंद आया है मित्रों, तो हमारे चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए Har har mahadev.